एक छोड़ा सा डाइग्राम बनाए था कि एक तीन कोन बना दिये थे कोन देखे क्या था कोन बी ओओ सी कोड का रेश्यो देदिये था तो गोन बी ओसी प्लस यूडी का मान जात करें इसे लगाने के दो तीन तरीके मुपीद करते हैं मैंने आपको जो पढ़ाया था आपने क्या होगा और पढ़ा भी होगा यहां सीटेट से कोश्चन तो ज्यादा बहुत ज्यादा नहीं आते लेकि प्रॉपर वे में यह है कि अगॉड़िन उस तल्बस हम चल लेते इसलिए आप पढ़ लिए वास्तों में जो सीटेट में कोश्चन आते हैं वह आएंगे आपके से लेटेड आएंगे जैसा कि हर बार कोई ऐसा यह नहीं है जिस यह में सीटेट से प्रश्चन ना आए हो फिर भी हम एक चोड़ा सा टॉपिक पढ़ लेंगे और हम उम्मीद करते हैं आज की बाद ही टॉपिक क्लियर हो जाएगा और आपको दुबारा जब कभी कर सकते है या प्रश्चना धूरा क्यों कि कहीं पर यह नहीं दिया है कि कोण ए ओडी बराग है अनपाती योग, अनपाती योग कितना होगा, 3 प्लस 4 प्लस 2, 4, 3, 7, 2, 9, कुल कोण कितना होता है, 180, अनपाती योग से भाग देंगे, गुड़े, जिस कोण का मान निकालना है, वह कोण, लेकिन यहाँ पे छोटी सी बात दिख रही है, कह रहा है कोण BOC प्लस कोण COD, तो BO COD का नुपाती योग कितना है, 4, 2, 6, डाइट योग से गुड़ा कर दिए, 9, 2, 18, 20, तो 20 गुड़े, 6, बराबर 120 अंस, डाइट आप उप्तर ला सकते हैं, अब ऐसे आपनी क्या किया होगा, पहले कोण इसका मान निकाला होगा, अब क्या था सबसे पहले, हम 180 में, सम अंतर पुष्टा, इनके अनुपाती का अंतर निकालते, फिर गुड़ा कर देते, डाइट आपका मान निकल जाएगा, अगर हम मल्टिपल 3 करेंगे, तो पहला कोण, अगर हम गुड़े 4 करेंगे, दूसरा कोण, गुड़े अगर हम 2 करेंगे, दूसरा कोण, लेकिन कह रह तो आगर आपको छाट नीच वह रहा है यह दोनों का यह पूछा है एक पर इसका कोड़ निकाल जोड़ दीजें अब इधर से कान पकड़ी चाहे इधर से पकड़ीए मैं आपको कान सस्ते में पकड़ा दिया एक तरीका और था इसको हम यह मानते जो अनुपात दिया है इस क आर तीन साथ दो 9x बराबर एककस बराबर 20 चन्ष फिरक्स की वेलू निकालके इन दोनों कोड़ों को मान तीनों कोड़ों का मान निकालके जिसका मान पुस्ता सो जोड़ते-घटा थे जो भी करता वो कर दे इस तरह से यह तॉपिक हुए और हमने जो लाज़् टॉपिक पड़ा था कि दो समांतर रेखा को जब कोई एक तीर्यक रेखा पर च्छेद करती है उससे पहले लोगों ने पड़ा था सिर्चाव विमक कौण जब किसी भी दो सर्ल रिखा है कि एक बिंदू पर दुसरे को प्रच्छेद करती हैं उनके जो कोण आपस आमने सामने बनते हैं वो कोण सद्व आपस में बराबर या एक कॉल होते हैं उसी का अधार पर चलिए हम लोग आगे पड़ते हैं कि अधार अधार आपको त्री विजन कराने बाद हम आगे बलते हैं वो टॉपिक क्या था कि यहीं कोई त्रियक रेखा इसी बिंदो पर प्रिच्छेद करती हैं तो जिसके आमने सामने के कोण होते हैं वो श्रदय आपस में बराबर होते हैं इस प्रकार के बने कोड को इस आभी मुझ कोण कहते हैं सायद आपको यह टॉपिक याद होगा लॉजी भी याद होगा इस पर हम ज्यादा बात करना हो चित नहीं समझेंगे हम आते हैं अपको याद होगा मैं किवल रिविजन के लिए बता रहा हूं क्योंकि हमें जो पढ़ाना था जो हमारा उद्य निर्माल होता है क्या होता है आट प्रकार के कोणों का निर्माल होता है सबसे पहले में इस कोणों का नाम करन कर देते हैं कोण का नाम करन करेंगे तो कुछ भी कर सकते हैं राम स्याम मुहत जैसे किसी का ललका पादा जो भी नहीं जो आपका वही नाम रखे उसका जो मन व क्यों सी काते हैं अंता एक आंतर कॉन क्या है वो बाद में देखेंगे पहले ये देखेंगे कि परिच्छा में प्रस्णाइगा मैं के ज़िए करेंगे क्योंकि यह उम्मर याद करने की नहीं है अब क्यों को साल्व करना है अब कोश्चन साल्व कैसे होगा आईए हम लोग देखने का प्यास करते हैं तो आप सब अगर आपको याद होगा तो बात यहां पर असपश्च होगी इसके पहले अगर आपने सिर्षा विमुक्व कोंडा होगा छोड़ी सी बात असपश्च होगी कि कौन 1-3 के बराबर कौन 2-3 कों 5-7 के बराबर 6-8 पाइं ऐसजआ ह। एक बात और अस्पेस्ट होगा आपको, कौन एक प्लस कौन दो का योग कितना होगा, 180 हैंज, क्योंकि सरल कौन पर बने कौनों का योग जो होता है, कौल होता 180, मैं इन दोनों कौनों का, मैं नाम लेता रहूँगा, आप इसको ध्यान देखते रहेगा, युकि हमें दिखने जरूते दिख्कत आप खोई, ठीक, हमें आकमून के बताएंगे, तो बताएंगे, कौन कौन सा कौन है, लेकिन आपके लिए समस्या है, हमने का, कौन एक दो, प्लस कौन दो, जोनों कोनों का योग होगा, वो एक्क्षो अस्यान्स होगा, क्यों होगा, बता सकते हैं, हाँ, सरलेका बने बढ़ जाएंगे, सरलेका पर बने कौन, दो या दो से अधिक कौन, जितने भी कौन बनेंगे, उनका योग, शदो एक्क्षो अस्यान्स होगा, इसलिए इन दोनों का योग होगा, वो 180 डिग्री होगा, ठीक, अब आगे बात देते हैं, भविताजी आप बताईएगा, कौन एक और चार का योग कितना होगा, कौन एक और कौन चार के वालापी बताईएगा, कौन एक और कौन चार का ध्यांज समझे बताईएगा, कौन एक और कौन चार का योग कितना होगा, भविता जिसका नम भविता है भविता है भविता होगा, 180 होगा, त सरल रेखा के दाएं यह दिके सरल रेखा के बाएं सरल रेखा के किधर भी अगर कोई कॉण बनता है उसका योग 100 मुझे बस यह बताना है ठीक अभी साल कराएं कोश्चन अभी लौजी काम करेगा यह समझना है आपको यह बाद बता है इसे कौन कोण कहते फला कौन कौन काका कहते उसे का मतलब आपको अपने काम से मतलब है न तो काम अभी देखेंगे यह हो गया एक छोटा सा उधारण लेते हैं बगल में उधारण किस किसे लें चंद्रभान नहीं आ रहे हैं कि आई समय अच्छ अच्छ लगा क्या कौन करें यहां पर अंस बता है कि शिटीफाइब टिग्री कि तो तेड़ा रहे हैं सबसलल लएगा अगर यह 65 एंस है तो यह कितना होगा तो ध्यांद समझें अब सारा लॉजिक क्लियर हो जाए अपने आप एक सो पैसा जब यहां पैसाट है तो और यह कितना होगा ठीक अब जब यहां 115 है तो यहां देखी यहां कोण यहां कोण आपस में इन्हें कहते हैं संगत कोण तो यहां पर आएगा एक सो यहां पर आएगा अब मुझे एक चीज सिखाना था वह यहां सिखेगा ठीक अब लिखेंगे संगत कोण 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 सा है कोण एक और कोण इसको कैसे लिखेंगे कोण एक बराबर कोण 5 और कोण 2 बराबर कोण 6 इसे कहते हैं संगत कोण कोण सा कोण बाह संगत कोण कोण सा कोण फिर आते हैं अंतर संगत कोण में आंतरिक संगत कोण देखिए यह 65 यह 65 तो कोण 4 बराबर कोण 8 कोण 3 बराबर कोण 7 दिख रहा है ने कोण 4 कोण 8 के बराब कोण तीन कोण साथ के बराबर दिखाँ सब को को आपस में बराबर होते हैं नाम सुंदे चाले को काँ क्यात रखना है कि देखिए जब किसी दोग जब किसी दो समनांता रेखा को कोई अब और आपको यहीं आद रखना था यह बाहर सनद कोश में कोशेस 212 कोन चाहिए है कि अच्छा एक हमने संगत कोन सब देखा पर्योग कि यह यह दो संगत कोन होते हैं यह दोनों संगत संगत कोण आपस में अब कोल छोड़ी हो वह यह नियम कानू नहीं जाने हो ई ई बराबर ई ई बराबर ऐसे ठीक अब और आगे आते हैं हमने यहां लिखा कि कोण 4 बराबर कोण 8 कोण 3 बराबर कोण यह याद रख लिजेगा के डागरा मना Wanna चलिए हा ह爸爸 यह यह बराबर है यह सभी कोण आपस में में परपर वही में तरसार रहा थे सारे काद आपस में क्या है बराबर को कि सारे कोणा अपस में क्या है मोझे ज or दिखाना था सब्स है अब दीखें इन दोनों कोणों का योग सथ एकसो सीयंस होगा कौण सा कोण कहेंगे यह कोण 4 प्लस कोण 5 माने यहां होगा कोण 4 प्लस कोण 5 बराबर 180 कोण 3 प्लस कोण 6 बराबर 100 एक आंतर कोण होगा साथ छोड़िये खाली मुद्धे पाईए कि अगर किसी समनांतर रेखा में एदा इस्तिपकार से कोई कोण बना दिया जाए इन दोनों का योग 180 होगा बात खतम खिक यहां दोनों कोण का योग कितना हो गई है जब दो सरल रेखा प्रिछेद करती है अब देखिएगा अगर इसको जड़ बना दे जड़ फार तो यह कोण यह कोण माने कोण चार कोण चाके बराबर होगा देख लिजी कोण चार कोण चाके देखें यहां पर हो गया कोण चार बराबर कोण चार और कोण तीन बराबर कॉसर प्लियर हुआ इसको खाली लिख लिजी बास बात खतम अब लिख लिए बैस काम खतम खाली समझ लीजिएगा और गारेंटेट है सारे क्योंशन अप करेंगे यह यह से बराइब यह इसके बराबर देखे जट बनाएंगे चार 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 बराबर तीन पास के बराबर नाम अब लिखे कशली इतना लिख लिखिए रचाम लिखे ठीन हे इन हें और क्यों गभिशे दो आट के बराबर बर यह यह भी दिखता दो आट के बराबर रहे हैं लिखे डराम कर दो आट के बराबर एकirohrinday अगर किसी को समस्या हो तो पूछ लेगा एक कावस उन्हें दुरघटना से देर भली तोलासा धीरे चल लेंगे लेकिन यह नहीं किसी को नहीं सोज में तो पूछ ले ठीक कि जानता हो नहीं जानता हो आप लोग जानते हैं कई लोगों कि अभी तरहें एक तरीबुज बढ़ा कि यह पढ़ाना चीए था फिर भी उमीद करते हैं हमें इस सर ने आपको त्रुज पढ़ाए होगा इसी इसाब से त्रीबुज के तीनों अंता कोनों का योग सद एक 180S होता है या आपको पता है ने एक त्रुज में तीन सिर्स तीन भुजाय तीन उ होते हैं कि दो बुजाओं का योग तिसरी हुच से तिसरी बुजाज सदे उपड़ा होता है को त्री हुच को दो भागम डिवाइड करते हैं कोण क्या अधार पर अब लोग पढ़े लिए थे साथ अमिसर से तो आज हम लोग पसे जानते हैं त्री हुच कोण पढ़े लेते तो जानते ही होंगे आप इस कोण का मान क्या होगा यक्स का मान कैसे निकालेंगा पता है ना इन तीनों का एक स्वस्थी होगा ठीक तो इन दोनों को जोड़कर एक स्वस्थी से घटा देंगे इसे कौन सिच्ण विदी कहते हैं सरल से कठी नितरब है शुत्र है कौन शुत्र है शुत्र है चलिए इमेड वाले नहीं बोलते हैं बाल विगास हो लोग पढ़ते हैं चार साल आप कहेंगे चार साल कई से आगे आते हम लोग यह होगे किलियर कंसर्ट अब जुम्हें बताने जारों को ध्यांद समझेगा आपका समय परिच्छा हाद में बचा देगा यह कोई त्रिवुज है इसी एक भुजा को इसको बाहर तरफ बढ़ा दिया गया इसका मायन कितना रखें जो आप बताएं और 63 तो इसका मान यक्स का मान क्या होगा आप बताएंगा तो यह निकलेगा अब एक तब सब्सक्राइब ट्रिक खुबधान दिएगा इन दोनों का योग होगा वही अक्स का मान होगा यह यह लेकिन तरीका क्या लगाने का पहले इसका मान निकालें माना यह कोण क्या है यह एक सुआन यह इन दोनों का योग करके 130 से घटाएंगे तो 2123 क ठीक अब इन दोनों का योग सदव क्या होगा यह हां यह सारा आसानी से लागा सकते हैं हां हां यह संस का मानगा जो बताएंगा नहीं कोई यह मोरा जी बताएंगे अच्छा आप पाएंगे तो मान से नहीं मान से आएंगे अच्छा आप नहीं तो कि एक दिन अप्सेंट थे आपको पूरा कर दे रहे हैं हां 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 आप इस चारों कुणों में बता सकते हैं पहले इसका बता दिये कर एक था रहे हैं कितना होगा जब इसका बात साथ दिन दोनों के घटा दीजिया इसको इसमें निकल जाएगा क्योंकि इन दोनों का योगिये हैं आज अब योग पता जैसे राम स्याम मिलकर बार रुप्तिया कमाते हैं तभी उतने आएगा तभी तुम कह रहें हैं चार्ज अब लगाए मेरा मतलब है कि बिना नियम के लगाना है इस अब जानते कैसा लगता है कि हाई स्कूल में जाते हैं अब बड़ी बात यह जो गणिते की तविया देकर पढ़ाते हैं जो इसी कि अधियां साल्वता हुझे साल्वों करते हैं ना आगे ने पिछे हो गया यह कॉंसर्ट के लिएर न अब की कोश्चन के जवाब क्यों राहूल देंगे मिटा इसको है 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 हो नवी बताइज का मान कर यह पच्छत्तर नसा यह साथ अंसे यक्स कंदा कोई बोलेगा नहीं खाली साल्व करेंगे मैं यह चाहता हूं कि आप सारे खोड़ का मान निकाल ले अगर आपने निकाल लिया मतलब मेरा पढ़ाया को सहुए में आ गया बस कोई बोलेगा नहीं जवाब कोई निदे केवल अमन में साल्व करते हैं जो भी हो जो अजी से पथा कि दो डाली साल्व करेंगे में साल्व करेंगे में निकाल लेगा लेगा बस कोई जवान साल्व करेंगा. नहीं लीजे भाईया अगर आपको चित्रक दिक्कत हैं बदल दे रहा है कोश्च अब लेकोश्म बदल लिए नहीं चित्रवाली बात आगे थी मुझे बस कॉंसेट बताना था कॉंसेट सॉल्व कैसे हो है बागे लोग खुदी कर लेंगे कि आया आपका यह कि इसका कितना आएगा पचात्तर यह पचात्तर तो यह पचात्तर दिये कितना यह भी कि यह तीनों के जोड़ के गटा दे यह इसमें इसको गटा दे डारेट मतलब आप लोग को समय में आ रहा है आगे बड़े यह पचात्तर यह पचात्तर यह कितना आएगा सरल कोड हो गया सर्व कोड़ हो गया 165 घड़ाएं 105 जबी 105 आंप डियाक्तना इन दुनों कजोड गटा देंगे पर गटा देंगे अ त्रिवू जोग यह न तुनों के तरिपोज हो गया न तुनों को टम्ढ़ों के अश भ़़़ज 16 2 अश नहीं, हो गया, आगे बने, कोई समस्या, सरान सावाल दे, कठिन दे, कठिन दे, पकाद, यह उसकी बहलो निकालिये, लगाई यह आज तो, बहुत मान है आप, यह पचाश से, और यह वाई है, सली, इसका भी निकालिये तो, निकालिये, यह सवाई दोनों का, आओ कठिन दे, याल याम, जहाँ याल और याम एक समान अंतर रेखा, कि यह शहलो याल पूदित। कसमान अंतर रेखा,ion से, जह नि खिए।che का वपाई के के ले लिए।क वाल यह वाद, खि फो कर to the Baptist Anybody59s, कि अब बोल दिया है कि अब लगाएं बताई यह बताई है कि अब दॉच्छ। नो पहने भीप साथा एक्षो फैटीस और एक्षो फैट्था कि इसपायथिस और एक्षरफिस खुल होगा कि तरह साल्व करें एक तरीके से दो तरीके से किस तरीके साल्व करें काटे हैं इसको वह कारते हैं काट दिया इस कोण का योग कितना होगा एक सन लेखा बने कोणों का योग अथवा जब यह 45 तो यह कोण आभी पतली जिड़ वाला जैसे कुण चार और कोण छह यह देखिए इस तरह से इस तरह से आएगा ने यह और यह बरावर होगा छोड़ी यह पैताली से कितना होगा इन दोनों के एक स्वस्तिय है और जब यह 50 तो यह है इसको अटा देंगे दोनों जुड़ी आएंगे जब यह 265 यह पूरा तिसाट होगा 25 तिसाट जटाएं कितना होगा इस पंजान वे इस पंजान में एक तरीके साओ रहाएगा कैसे जब कुछाकु साब काटे थे यह 45 तो यह भी 45 यह 50 यह भी 50 पंचास पंचास पैतालीस अजब यह पंचानवे तिधर वाला दोनों कि आए सुझ में कि लगा यह फिर दूसरा सब्सक्राइब है कि अर्विंद जी सुझ माया है कि आपकार तभी आउल दे रहे ठोली जी इसी वाद है कि प्लीजी कि प्लीजी कि प्लीजी कि आरे भगवान जब यह पैता है अलीस है यह 135 होगा और यह 50 तो यह 130 इन दोनों का योग पुछा दोनों इस बीचला चिनटा दे हो गया दोसो पैसाट जब दोसो पैसाट है तुसार से खटा दिया एक तरीका सब्सक्राइब दोसा तरीका इससे निकाल लेंगे एक तरीका और इसका लगाने का बतायां क्या यह लाइन टेनी हो जाएकि समझें कम वही चित्र बनाया है यह 45 यह 50 इसको पैक कर देते हैं कि अब यह त्रिभूज हो गया अब यह 45 अधि यह कितना होगा इनवे होगा कि दोनों एका प्रशेट के नवे तिया भी 45 यह 50 तो यह 40 45 है यह कितना होगा अब यह 50 आई एक्सोंसिस घटा जेंगे तो पंचान जेंगे यह 59 आगया अधे पंचान भी यह 255 यह कि सब्सक्राइब यह 3 तरीका इसका लगाने जाई जी से लगाने मिटाएं आप मिटाएं आप जिस प्रशन का जब आप जिससे पूछेंगा उमीद करते हैं वही जवाब देगा ठीक ज्यादा आप लोग बताएं ने करें का हम बताएं हम बताएं हम बताएं येख सकामान का बताएं एक डियाग्राम ने बनाया और एक बात और लिखतें आपको यह यह है और यह यह है जहां यह शमनांता यह एक सो आटन से यक संसर तीसंसर ब्याली संसर अब बते ही क्या होगा है याक्स और वाई कमान निकाल लिए एक सुर्वाई कमान निकाली चलिए कितना सरल कर दिये थे हैं एक सुर्वाई कमान निकाली है आएग नहीं आएगा कई से मकिरन जी आप बताईए आदे टाफी खतम हो जाएगे टॉपिक अब आप लगाएं गलत आप बताईए पीछे मोर्या जी आप बताएं इतना सान देखिए कैसे सान देखिए कैसे यह देखिए कोण तीनों कोण शादिख रहें आपको दोनों के यह कितना है तो इसका भी 108 जब यह 108 है यह कितना होगा अब इन तीनों का युक्षासियंस होगा इन दोनों को जोड़कर एक्सवासिस घटा देंगे यह स्वाई कमान निकल जाए तो बैयालीस और बात्तर एक्सवासिस घटाएंगे ओड़ाने चाचाचा धनस बात्तर एक्सवासिसां इसकंदा यह शयंगे इसक्वासिच लिटाइट किसंदा बात्सरक भी 7 रख़ंड ओंदातर बात्तर आब इसक्वारी अच्वासिथ और ni थेख सवाल आपका तयार हो गया यह का आखरी सवाल है जो जो लगा लेगा उसका यह कॉंसेट के लिए जो जो नहीं लगा पाएगा उसका कॉंसेट इसको मिटाएं यल यम यल समनांतर यम इसको इसको सॉल्व कर लिया 110 यक्संज सॉवाल बस अब देखिए मुमरिया लोग सॉल्व करते हैं क्यों लोग आखरी सवाल है अजब बताएं कि देमत केगा इतना आसान था हां सही है उत्तर आगया तीस सही है इसको नाम रखेंगे यहन समनांतर यम तो यह समनांतर यहन समनांतर यहन समनांतर यहन बाहुच चाहिए यह दोनों के इंस्वासियंस होगा यह 110 लिए अब इन तीनों का इंस्वासियंस इन दोनों को जो लगे घटा जेंगे कि देड़ सो देड़ सो में से कटांगे एक सबस्ती है कि अब चाहिए जैसा पस्टनाएगा कर लेंगा आशानी से आपको इतना दिवाग हमने दे दिया वास्तों में रेखा गड़ी सरल है नहीं अब और सरल करेंगे लेकिन आपके आगे सिल्बस में नहीं है वरना आगे कि जो ब्रित उत्तवाला आताजे जितना वड़ा फोला करें जीवा हुआ खीचे दूई जीवा खीचे तीन जीवा खीचे आप बीना पर उठाए लगाएंगे बीना पर उठाएं लिब टैक्टिस करना होगा कि आप गड़ीट करें बस की दिया ठीक है ठीक है